Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आसाम स्टेट की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है स्टेट लेवल रिक्रूटमेंट कमीशन की जो वैकेंसी है ये फ्रेंड्स आपके क्लास फोर्थ पोस्ट के लिए, साथ में फ्रेंड्स आपकी क्लास थर्ड पोस्ट के लिए आपकी जारी की गई है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आप ग्रेड थ्री या ग्रेड फोर पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और बात करेंगे कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन इसके बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। साथ में इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर फ्रेंड्स आपके देखिए बारह हज़ार छह सौ पोस्ट के लिए आपकी ये वैकेंसी जारी की गई है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इस पोर्टल पर आना होगा अप्लाई करने के लिए। आप चाहे ग्रेड फोर के लिए अप्लाई करें या थ्री के लिए अप्लाई करें, प्रोसेस आपकी सेम रहेगी। अब यहाँ पर देखिए क्लिक here का ऑप्शन है, आपको क्लिक here पर जाना होगा और यहाँ पर आपको देखिए डाउनलोड रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट मिल जाता है। साथ में फ्लो चार्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि कैसे आपको यहाँ पर फॉर्म को फिल करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इंस्ट्रक्शंस पेज ओपन होगा, आप इसको यहाँ पर रीड आउट कर सकते हैं और उसके बाद ही आप यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके लिए देखिए एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफ आसाम, मतलब जो रोजगार कार्यालय है आसाम का, उसमें आपके पास रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर आप देंगे, रजिस्टर मोबाइल नंबर आप देंगे और अगर आप रजिस्टर नहीं है तो आप नॉट रजिस्टर क्लिक here पर क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसके लिए फ्रेंड्स आपको देखिए आपका पूरा नाम आपको देना होगा, आपका फादर नेम आपको एंटर करना होगा, आपका मदर नेम एंटर करना होगा, साथ में आपकी जो डीओबी है मीन्स डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको मेल आईडी यहाँ पर एंटर करनी है। इसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर जो है आपके एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफ आसाम का वो आपको देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर देना है, इसके बाद आपको ओटीपी देनी है और इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो बेसिक ऑप्शंस हैं रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्लास थ्री और क्लास फोर्थ पोस्ट के लिए। अगर आप यहाँ पर सेम क्लास फोर्थ के या क्लास थ्री के ऑप्शन पर भी जाएंगे तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म ही यहाँ मिलेगा, जिसमें आप इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट करके यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर से ही आप लॉगिन कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप रजिस्टर नहीं है तो आपको रजिस्टर करना है और आप बेसिक वही जानकारी फिल करने के बाद ही सबमिट यहाँ से करेंगे, अपने रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपका यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, आपसे कहेगा registration is successful, now you can fill the application form for class third और क्लास फोर्थ पोस्ट। तो यहाँ पर देखिए आपको दोनों ही ऑप्शंस मिल जाएंगे, क्लास थ्री के भी और क्लास फोर के भी। आप जिसके लिए भी अप्लाई करना चाहें उसके नीचे आपको क्लिक here का ऑप्शन मिल जाएगा, आप उस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे इसके होम डेस्क पर और यहाँ पर आने के बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलता है। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे और आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का और आपका जो मोबाइल नंबर है वो डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे टाइप ऑफ पोस्ट या कैटेगरी ऑफ पोस्ट के। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर जो पोस्ट जिसके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है वो क्लास टेंथ है, ऐसी जो पोस्ट जिसमें क्लास टेंथ है और आपके पास आईटीआई भी है, और ऐसी मिनिमम क्वालिफिकेशन जिसमें आपने आठवीं तक पढ़ सकते हैं, आपने आठवीं तक पढ़ा लिखा है तो आप यहाँ पर उन ऑप्शंस पे यस करेंगे। अब मान लीजिए आपके पास आईटीआई नहीं है तो आप नो कर सकते हैं, आठवीं पास है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। और अगर फ्रेंड्स आपने यहाँ पर देखिए आईटीआई भी पास कर रखी है तो आप आईटीआई की भी जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएट पास है तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं। और यहाँ पर आपसे कहा गया है degree pass out not eligible, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नो ही करना होगा। और ये ध्यान रखिएगा अगर आपने डिग्री पास की हुई है और आप यहाँ नो करते हैं तो फ्रेंड्स आपकी डिग्री काउंट नहीं मानी जाएगी। इसके बाद आप इनमें से जिस भी ऑप्शन में आपका एप्लीकेबल है उसमें आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपकी कैटेगरी का रहेगा, तो आपकी जनरल, एससी, एसटीपी, एसटीएच या ओबीसी जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आपको कास्ट सेलेक्ट करनी है, इसमें कास्ट है तो सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अदर कास्ट को आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। ऐसे ही एससी कैटेगरी आपकी है, जनरल है तो आप अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपकी जो भी कास्ट है उसकी जानकारी आप दे सकते हैं। इसके बाद दिव्यांग कैंडिडेट का ऑप्शन है, तो फ्रेंड्स दिव्यांग कैंडिडेट अगर आप है तो यस कर सकते हैं। परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी आपको देनी है, डिसेबिलिटी टाइप कौन सा है वो आपको सेलेक्ट करना होगा, नहीं तो आप यहाँ पर भी नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन है तो यस कर सकते हैं। आपका ex serviceman ID card number आपको देना है, आपका कार्ड जो इशू डिस्ट्रिक्ट है वो आपको देना है, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके परमानेंट एड्रेस इंफॉर्मेशन का। तो फ्रेंड्स आपको देखिए आपका पूरा एड्रेस यहाँ पर address line one, address line two, address line three में एंटर करना होगा। आपका सिटी नेम क्या है, पुलिस स्टेशन का नाम क्या है, पिन कोड क्या है और आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है टिक का। अगर आपका ये सेम है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर टिक करने की जरूरत नहीं है, पर अगर ये सेम नहीं है तो आप इस पर टिक करके अलग से मैनुअल एंट्री आपके एड्रेस की कर सकते हैं। तो इसके बाद आपका देखिए नया ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो एड्रेस सेम है तो आपको टिक करने की जरूरत नहीं है, अगर ये सेम आपका यहाँ पर नहीं है तो आप इस पर टिक कर सकते हैं। तो ये बेसिक ऑप्शन है जो कि आपको यहाँ तक फिल करने होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आएगा आपका next option preference of district का। तो यहाँ पर देखिए आपको डिस्ट्रिक्ट का प्रेफरेंस देना है, तो तीन आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिलेंगे, ये तीन ऑप्शंस आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने हैं। इसके बाद है क्वालिफिकेशन डिटेल्स। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलता है read up to class eighth. तो इसके लिए फ्रेंड्स आपका जो सर्टिफिकेट नंबर या जो आपका मार्कशीट नंबर है वो आपको देना होगा। और ये इशू डेट क्या है तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे और आपकी जो भी इशू डेट है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो आपको यहाँ पर देखिए ईयर का ऑप्शन मिल जाता है, मंथ का ऑप्शन मिल जाता है और उसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो डेट है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है।
मार्क्स ऑब्टेन आपको देने हैं, मतलब कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए हैं, और इसके बाद फ्रेंड्स आपको देने हैं आपके टोटल मार्क्स, आप मतलब कितने नंबर का आपका ये एग्जाम हुआ था, ये आप यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका ईयर ऑफ पासिंग देना होगा, मतलब आपने इसका इसको पास किया है, आपका रोल नंबर क्या है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है, आपके स्कूल का नाम आपको देना है और नेम ऑफ द डिस्ट्रिक्ट आपको देना है, या आपको यहाँ पर नेम ऑफ द बोर्ड भी दे सकते हैं अगर आपका बोर्ड लगता है तो। आपका फ्रेंड्स ये बेसिक जानकारी है जो कि आपको देनी होगी। इसके बाद एचएलसी की जानकारी आपको यहाँ पर देनी है, तो इसमें आपके नंबर्स की आप एंट्री करेंगे, same obtain marks, total marks, percentage of marks, year of passing, roll number, आपके स्कूल का नाम या इंस्टीट्यूट का नाम, आपके बोर्ड का नाम। इसके बाद फ्रेंड्स एच एस एस एल की का जो आपका यहाँ ऑप्शन है जिसमें ट्वेल्थ में आप आर्ट्स है, साइंस है, कॉमर्स है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। सेम आपके नंबर्स की एंट्री, आपका पासिंग ईयर क्या है, आपका रोल नंबर क्या है, आपके बोर्ड का नाम क्या है, इंस्टीट्यूट का नाम क्या है, आईटीआई पास आउट है तो आईटीआई आपने इनमें से किस ट्रेड में की हुई है वो आपको सेलेक्ट करना है और सेम आपको उसकी भी जानकारी प्रोवाइड करनी है। इसके अलावा कोई अदर क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी देंगे। यहाँ पर आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं जेपीजी फॉर्मेट में। साइज आपको देखिए यहाँ पर देखने को मिल जाता है, तो इस साइज के अंदर आपको इसे अपलोड करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक पासवर्ड जनरेट करना है। पासवर्ड फ्रेंड्स आप कैसा भी जनरेट कर सकते हैं, बस वो आठ डिजिट का होना चाहिए। इसके बाद आप उस पासवर्ड को यहाँ पर जो है दोबारा से एंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ से डिक्लेयर करेंगे, प्रीव्यू टू वेरीफाई करेंगे, मतलब जो भी जानकारी आपने फिल की है उसको आप प्रीव्यू कर लेंगे और उसके बाद आप यहाँ से फॉर्म को फाइनली सबमिट आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स फॉर्म सबमिट होने के बाद आपको फ्रेंड्स देखिए एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। तो आपको जो ये लॉगिन सेक्शन मिलता है, आप चाहें तो एप्लीकेशन नंबर और जो पासवर्ड अभी आपने जो है यहाँ पर तैयार किया होगा, बनाया होगा, वो डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। और लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो और पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप आसाम स्टेट लेवल रिक्रूटमेंट का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And thanks for watching.